Exercise 15.4 का सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में पूछ रहा है, here are shadows of some 3D objects when seen under the lamp of an overhead projector. Identify the solids that match each shadow. There may be a multiple answer for these. Question में क्या पूछ रहा है, यहाँ पर आपको कुछ शेप्स दिख रहे होंगे। देखो, एक पहला जो दिया वो सर्कल है, दूसरा स्क्वायर है, तीसरा ट्रायंगल है, चौथा रेक्टेंगल है। ठीक है, तो ये जो शेप्स हैं ये किसी ऑब्जेक्ट का परछाई है, यानी कि शैडो है। क्वेश्चन में बोल रहा है किसी भी 3D object का शैडो आपको दिया हुआ है। अब आपको ये अपने इमेजिनेशन से ये बताना है कि ये जो शैडो है, ये जो सर्कल बना हुआ है, ये किस ऑब्जेक्ट का हो सकता है, किस ऑब्जेक्ट का शैडो हो सकता है। ये जो स्क्वायर बना हुआ है ये किस ऑब्जेक्ट का शैडो हो सकता है, जो ट्राइंगल बना हुआ है किस ऑब्जेक्ट का शैडो हो सकता है। ठीक है, आपको अपना इमेजिनेशन पावर यूज़ करना है कि कौन सा ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसको अगर उसके ऊपर लाइट रख दिया जाए या लाइट की रोशनी अगर उस पर पड़े तो जो उसका शैडो बनेगा वो सर्कल शेप का बनेगा या स्क्वायर शेप का बनेगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का बहुत सारा आंसर हो सकता है। देखो सर्कल जैसे है, ठीक है, अगर कोई शैडो सर्कल शेप में है तो उसके बहुत सारे आंसर्स हो सकते हैं। ठीक है, एक एक करके चलो मैं आपको व्हाइट बोर्ड में समझाता हूँ, इसको व्हाइट बोर्ड में आपको बताता हूँ। तो देखो क्वेश्चन में क्या पूछा है, जैसे कि ये सर्कल है, ठीक है, तो ये जो सर्कल है ये किसी ऑब्जेक्ट का शैडो है, यानी कि परछाई है। अब आपको इमेजिन करके ये बताना है कि ऐसा कौन सा ऑब्जेक्ट है, आपके प्रैक्टिकल लाइफ से बताना है कि ऐसा कौन सा ऑब्जेक्ट है जिसका जो परछाई होगा, यानी कि अगर उस पर लाइट पड़े ऊपर से, इसके ऊपर से अगर लाइट पड़े तो उसका जो आ, मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट जिसके ऊपर से लाइट पड़े तो उसका जो परछाई होगा वो सर्कल शेप का होगा। तो कोई भी स्पेरिकल चीज़ जिसके ऊपर ऊपर से अगर लाइट पड़े, कोई बल्ब जला दिया जाए या कोई टॉर्च रख दिया जाए तो उसका जो शैडो बनेगा वो सर्कल शेप का होगा। ठीक है, वो कुछ भी हो सकता है, फ्रूट्स हो सकते हैं। देखो फ्रूट्स में बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जो गोल शेप के होते हैं, यानी कि स्पेरिकल शेप के होते हैं। आप लेमन ले सकते हो, नींबू जो होता है वो गोल होता है। ठीक है, आप ले सकते हो गुआवा, ठीक है, जो जाम होता है वो गोल होता है। या फिर आप ऑरेंज ले सकते हो, ऑरेंज बोल सकते हो, या फिर आप सिंपल फुटबॉल बोल सकते हो, फुटबॉल, क्रिकेट बॉल, कोई सा भी बॉल, कोई भी बॉल। ठीक है, अगर आप बॉल के ऊपर से कोई टॉर्च रख दो या कोई लाइट उसमें ग्लो कर दो, जला दो, तो उसका जो परछाई बनेगा, कोई शेप बनेगा, जो भी उसका शैडो होगा वो सर्कल शेप का होगा। ठीक है, तो कोई भी स्फेरिकल चीज़ आप लिख सकते हो। अच्छा, क्वेश्चन में एक चीज़ आपको ब्रैकेट में ये बोला है, there may be a multiple answer for this. मेरा आंसर आपके आंसर से अलग हो सकता है। ठीक है, मैं ऑरेंज लिख दूंगा, कोई और लिख सकता है लेमन लिख सकता है, कोई और लिख सकता है बॉल ही, फुटबॉल ही लिख देगा, कोई क्रिकेट बॉल लिख सकता है, कुछ भी, मतलब इसके कोई ऐसा लिमिट नहीं है इसके आंसर के लिए। कोई भी ऐसी चीज़ जो प्रैक्टिकल लाइफ में आप देखे होंगे, अब आप सीडी ले सकते हो, ठीक है, सीडी आपने देखा होगा, कॉम्पैक्ट डिस्क, ठीक है, सीडी या डीवीडी जो होता है, अगर आप उसके ऊपर से लाइट मारोगे तो उसका जो shadow बनेगा वो भी सर्कल शेप का ही होगा, ठीक है। आप यहाँ लिख सकते हो कॉम्पैक्ट डिस्क, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि कोई स्फेरिकल ऑब्जेक्ट होगा उसके ऊपर ही अगर लाइट पड़े तो उसका shadow circle शेप का होगा। सीडी लिख सकते हो, सीडी में भी आप अगर ऊपर से लाइट उसमें डालोगे तो जो उसका shadow बनेगा वो सर्कल शेप का होगा, ठीक है। ऐसे ही आपको इमेजिनेशन पावर आपका यूज़ करके यहाँ पर आपको आंसर देना है। दूसरा दिया हुआ है स्क्वायर। अब आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि कौन सा ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर अगर से लाइट पड़े तो उसका जो shadow बनेगा वो स्क्वायर शेप का होगा। तो बहुत जनरल एक एग्जांपल है इसका, लूडो का जो डाइस होता है, ठीक है, लूडो का जो डाइस होता है वो क्यूब शेप का होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको दिमाग में ये चीज़ लेकर आना है कि ऐसा कौन-कौन सा चीज़ है जो क्यूब के शेप में है। जो कोई भी चीज़ क्यूब के शेप में होगा उसका जो shadow होगा वो स्क्वायर शेप का होगा। एक होता है रूबिक्स क्यूब, ठीक है, रूबिक्स क्यूब आप जानते होंगे, बच्चे लोग खेलने के लिए यूज़ करते हैं। उसमें अलग छोटे छोटे स्क्वायर्स बने होते हैं अलग अलग कलर के, आपको मैच करना होता है उसको घुमा के, तो वो रूबिक्स क्यूब होता है, ठीक है। उस रूबिक्स क्यूब का भी आ, वो क्यूब शेप में होता है, ठीक है। अगर आप उसके ऊपर लाइट डालोगे तो जो उसका shadow होगा वो स्क्वायर शेप का बनेगा। ऐसे ही आप अपना इमेजिनेशन इमेजिनेशन पावर यूज़ करके आप और भी अलग अलग एग्जाम्पल दे सकते हो। तीसरा दिया हुआ है कोन, सॉरी triangle दिया हुआ है, ठीक है। अब ये triangle तो आप इजीली बता सकते हो, कोई भी आइसक्रीम का कोन हो गया, ठीक है। अगर ये कोन है इस तरीके का, अगर आप इसके ऊपर shadow मतलब इधर से लाइट आप डालोगे तो इसका जो shadow बनेगा वो triangle शेप का होगा, ठीक है। आप इसमें लिख सकते हो सिंपल कोन, या फिर आप इमेजिन करके और भी कुछ लिख सकते हो, जैसे कि आप एक एग्जांपल दे सकते हो पिरामिड। आप पिरामिड देखे होगे, पिरामिड का जो शेप होगा, सॉरी पिरामिड का जो shadow होगा वो सर्कल शेप का ही होगा, ठीक है। इसके अलावा आप अपने दिमाग से कुछ भी सोच के यहाँ पर आंसर दे सकते हो। नेक्स्ट है rectangle. अब rectangle का तो एग्जांपल आप पिछले क्वेश्चन से ही ले सकते हो, कोई भी ऐसा सिलेंडर सिलेंड्रिकल ट्यूब या सिलेंड्रिकल पाइप, कोई भी सिलेंड्रिकल चीज़, या फिर आप अपना कॉम्पैक्ट कंपास बॉक्स लिख सकते हो, कंपास बॉक्स जो कि rectangle शेप का होता है, अगर उसके ऊपर आप लाइट डालोगे तो वो उसका जो shadow होगा वो rectangle शेप का होगा। इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्जाम्पल जो आप अपने हिसाब से सोच सकते हो, ठीक है। आप बुक लिख सकते हो, बुक का भी जो shadow होता है, पिछले क्वेश्चन में हम देख चुके हैं, बुक का जो shadow होता है वो rectangle शेप का होता है। तो यहाँ पर आपको मैं हर shadow के लिए दो दो एग्जाम्पल दे चुका हूँ। इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कुछ आता है तो आप एक्स्ट्रा उसमें जोड़ के लिख सकते हो। तो ये हो गया एक्सरसाइज 15.4 का सेकेंड क्वेश्चन।